कि अ कि अ असमीक। गायस व्यकों टो बाइक में अपीक है तो टाइडल पढ़के आपको पता लग्लागी होगा कि आज की वीडियो कुछ इंट्रस्टिंग होने वाली यह आज की वीडियू के अंदर 겁니다 पकिस्तान वर्ट दिख्श इंडियन को मैं करें है भाइक शिज्च वार्ट वे लेल्माइब मुण Då तो चले अपने वीडियो की तरफ चलते हैं सबसे वहले पाकिस्तानी बाइक से स्टार्ट करते हैं तो पाकिस्तान के अंदर जिस बाइक को मैंने नंबर 3 पे रखा है वह है यमाह YBR 125 एंड यमाह YBR 125 जी YBR 125 के अंदर 4 स्ट्रोग हिंगल सिलंडर एर कूल एंजिन मजूद है और इस बाइक के जो टैंक है वो 13 लिटर्स का है इस बाइक के अंदर फ्रंट पर डिस्क विए पर ड्रम मुझूद है और अगर आप इस बाइक की पेट्रोल एवरिज की बात करें और इस बाइक की जो होर्स पावर है वो तकरीबन 10 होर्स पावर है अब जो नेक्स्ट बाइक है वो यमाह YBR 125 G YBR 125 G के अंदर सेम स्पैक्स सेम फीचर्स हैं कोई जाधा चेंजिंग नहीं है जो चेंजिंग है वो सिर्फ लुक की है इसके टायर्स चेंज है और इसके लावा इस बाइक के अंदर फर्ण पर जो हैड़ लाइट है और अ पर फृंप से जो जो ऑवर्र वाल डिजाइन है वो चेंज है वास बाकी कोई चेंजिंग निया दोनों के अंदर दोनों के पेट्रोल एरविज और इसकी होस्पाव वगेरा सब कुछ सेम है अब इन बाइक्स की प्राइजिस की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं आपको YBR 125 सिंपल की प्राइज बताता हूँ YBR 125 ESD की जो प्राइज है वो है 1,39,500 रूपीज जो के अब लेटेस चल रही है और अब बात करते हैं यामा YBR 125 G के बारे में तो YBR 125 G की जो अब लेटेस प्राइज चल रही है वो है 1,44,500 रूपीज अब चलते हैं इंडियन बाइक की तरफ तो जो हमारा इंडियन बाइक नमबर 3 पर इस बाइक को मैं रखे हैं इंडिया में वो है बजाज डिसकावर 125 इस बाइक के अंदर 4 स्ट्रोक, सिंगल सिरंडर, एर कॉल्ड एंजिन मजूद है उसके अलावा इस बाइक का जो इंजन है वो कार्बरेटिट बेस्ट है इस बाइक का जो मीटर है वो फुली डिजिटल मीटर है और अगर इस बाइक की पेट्रोल टैंक की बात की जाए पेट्रोल टैंक इसका 8 लिटर का है इस बाइक के जो पेट्रोल एवरिज है वो कंपनी क्लेमड 82.4 किलोमेटर इस बाइक की पेट्रोल एवरिज है लेकिन मेरे ख्याल में जाद से जादा ये 50 टू 60 किलोमेटर पर लिटर देता हुआ इस से जादा ये नहीं दे सकता क्योंकि इसका जो इंजिन है वो एक 1.5 सिसी है दूसरा है ये बाइक तकरीबन 13.5 फॉर्स वर प्रोड्यूस करने की सलाइद रखता है इस जाद से अगर आप इसकी टॉप स्पीड इसंदीच कर सकते हैंそれでは 215 किलोमेटर इस वायएद की टॉप स्पीड इकस्पेक कर सकते हैं और यह तो सारी शीचे थें अब इस वाइक की लास्ट में प्राइस की बात कर लेते हैं तो इंडियन प्राइस के लिए लाहज से बाग्वेच प्राइस हूँ फिफ्टि डाइन थाउं रूपीस ब्रेकिंग के बात करें तो ब्रेकिंग के बिल्कुल फारिग है इसके बिल्कुल अच्छी नहीं है इसके अंदर एनलोग मिटर मुझूद है इसका जो टैंक है वो 9.2 लिटर्स का है और यह बाइक आपको तक्रीबन 30-35 किलोमेटर पर लिटर एविज देने के स्लाइट रख 20-35 किलोमेटर इसके डॉफट प्रेट और यह बाइक आपको होर्सपावर तकरीबन 11.4 देता है इस बाइक की होर्सपावर 11.4 है अब इस बाइक को मैंने नंबर टू पर क्यों रख गाए सिर्फ और इसकी पॉइस को नंबर टू पर रख यहां बाकि इस बाइक के अंदर क बहुत बड़ा फैन हो इस जाएसा बाइक की साउंड का और इस जाएसा वन्टुफाइब बाइक में किसी के अंदर भी साउंड नहीं है यह बात मानने वाली है अब नेक्स बाइक की बात करते हैं जो CG-125S है और इसके अलावा जो एसी मोडल उसके ग्राफिक से बाकी कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है और इसके अलावा सेल्फ स्टाट का ऑप्शन मुझूद है होने CG-15 जो सिंपल है उसके अंदर सेफस्ट्राट मुझूद नहीं है जो ऐसी मोडल है उसके अंदर सेफस्ट्राट मुझूद है अब चलते हैं इन बाइक्स की प्राइजिस की तरह हाँ सब्सक्राइब बात करते हैं अंदा सिझी वनबाइज सिंपल की तो होन्दा सिजी वनटाइज सिंपल की जब लेटेस्ट प्राइज चल रही है वह है 114,500 रूपीज। और इसके अलावा अगर अगर असके ऐसी मोड़ीशन स्पेशल एडिशन मॉडल की बात करें तो स्पेशल एडिशन की जो प्राइस चल रही है वह है 1,34,900 रूपीज अब हमाने जो नेक्स्ट पाइक है वह इंडिया के अंदर जिस बाइक को मैंने नमबर टू पे रखा है वह होंडा SP शाइन 1-5 CC होंडा SP के अंदर फोर्स्ट्रॉल स्नेंडर एर कुल्ड एंजन है और यह कार्बूरेटर बेस्ट इंजन है इस बाइक के अगर आप इसकी टॉप स्पीट की बात कर लें तो यह बाइक तकरीबन 108 से 115 तक भागेगा उससे जादा शायद चला जाए अगर इस बाइक के टैंक की बात करें तो 10.5 Pls का टैंक है और उसके अलावा गर आप इसकी पेट्रोल आवरेज की बात कर लें तो पेट्रोल आवरेज के इसाब से यह बाइक 55-65 km लेज़ देनी की सलायत रखता है इस बाइक के जो मीटर है वो डिजिटल है फ्रंट पर इ इस बाइक के गेर ट्रांस्मिशन की बात करें तो इस बाइक के इंदर फाइब गयर्स मुझूद है और वह रिटर्न शिफ्ट कि इसके इस वाइक की जो प्राइज है इंडियन रूपीज के हसाब से वह ए 70,000 रूपीज और अगर इसको कणवर्ट करें पाकिस्तानी रूपी मशूर भी हो है पाकिस्तान के अंदर क्योंकि यह बाइक काफी कमफर्टेबल है इस बाइक का जो इंजन है वह फॉर्स रोग सिंगल स्लिंडर एर कूल सिंगल और एड कैम शाफ्ट इंजन है इस बाइक के रेव लिमिटर और इंजन बैलेंसर लगा हुआ है जिसकी वैसे यह बाइक आपको वैब्रेशन जादा फील नहीं करवाता इस बाइक के अंदर फ्रंट पर ड्रम और रियर पर ड्रम प्रेक मजूद है इस बाइक के जो टायर्स हैं उसके असाब से इसकी काफी रोट ग्रीप बहुत बहतर है इसका जो इंजन है वह टैन हो प्रोडिस करता है अगर आप टाफ अएक की बात करने सुटमटर। हैं और यह वाइक आपको तक तक रसवाड़िक बात अगर करें होंडा सीजी ओंडू फाइप के साथ तो सीजी ओंड़ बात करें दो चीजें जाद है इससे दोचीजह उच्छी हैं वह एक सांट और रोज दूसरी स्पीड अगर आप YBZ के प्रोस की बात करें तो YBZ के इतर जो प्रोस है वह एक इसकी comfortability दूसरा इसका जो टायर्स है और इसकी road grip तीसरी बात इसकी braking system और चौती बात इसकी handling ये चीजें इसकी बहुत जाद अची है अब बात कर लेते हैं इस भाइक की price की तो इस भाइक की जो price है व Honda Glamour के अंदर 4-stroke single cylinder liquid cool engine है इस भाइक का जो engine है वो EFI है electronically fuel injected is bike का engine है अगर आप इस भाइक की average की बात कर लें तो petrol average EFI होनी की वैसे आप इसकी petrol average 82 km per liter इस भाइक की petrol average जैसे company claimed है लेकिन आप reality में इस भाइक की petrol average तक्रीबन 70 km per liter expect कर सकते हैं क्योंकि ये एक EFI engine है और इंडि काफी refined और काफी comfortable होते है इसके जो shocks हैं वो काफी comfortable है और उसके अलावा अगर आप इसके tires में braking system में बात कर लें तो front पर इसके disc है rear पर drum brake है इस bike का meter है वो digital meter है और इस bike के जो tank capacity है वो 13.5 liters है इस bike की horsepower 9 है और उसी साब से अगर आप इसकी top speed की बात कर लें तो ये bike आपको तकरीबन एक सो 100 से 105 तक इस bike की top speed आप expect कर सकते हैं इससे ज्यादा मेरे खैल में 9 horsepower है तो इसी वैसे ज्यादा आप expect नहीं कर सकते हैं अब इस bike की price की बात कर लेते हैं तो इंडियान रूपीस के साब से जो इसकी bike की price है वो है 66,900 रूपीस अब इसको convert करते हैं पाकिस्तान इसको पास में compare करें तो हम पाकिस्तान और इंडिया के बाइक समय में फरक है इंडिया की community है वो चाहती है कि हमारे बाइक सो comfortable और पेट्रोल अवरिज बहुत अची दें और उस हिसाब जो इंडियन बाइक से जादा comfortable होते हैं उस जादा ही पेट्रोल आविज देते हैं तो comfortable इतने होते हैं लेकिन स्पीड उनकी अच्छी होती है अब पाकिस्तान में development हो रही है इसता अब जैसे यामा के बाइक सागे हैं सुदुकी के बाइक सागे हैं और डिफरेंट कंपनीज ने बाइक्स लाँच कर दी हैं लेकिन जो मेन भी रीजन आरही है वह है प्राइ आरही कम्यूनिटे के लिए काफी इसी हो जाएगा बाइक्स लेना अच्छे लेना क्योंकि जैसे कि इंडिया के बाइक्स मैं आपको दिखाएं यह काफी अच्छे बाइक्स हैं और काफी रिफाइंड इंजन है इन बाइक्स का और प्राइस भी इनकी कोई ज्यादा हाई पराइब की प्राइजется हिं प्राइज कि अगर पाकिस्टान में लांच हो जैंए बाइक तो क्या ही बात आधर मेरी टौप 3 एंडिया वर्सिस पाकिस्तान वाली बाइक्स की वीडियो इंच्टराइए और दो नहों लाँआए ऊन्सुड़ाइए निक्स्तों हुलाइए अ